जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज का जो प्रश्न है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये प्रश्न इस बार की मैट्रिक परीक्षा में दोस्तों अवश्य आएगा। और दोस्तों ये प्रश्न है class 10th से, टेंथ से दोस्तों गणित से, और गणित से दोस्तों लघु उत्तरीय प्रश्न, अर्थात ये प्रश्न जो है दो नंबर के रूप में पूछा जाएगा। दोस्तों यहाँ पे कहा जा रहा है पी के किस मान के लिए द्विघात समीकरण थ्री एक्स स्क्वायर माइनस पाँच x plus p equal to zero के मूल समान होंगे। दोस्तों हमें यहाँ पी का मान मालूम करना है और हमारे पास जो द्विघात समीकरण है यहाँ पे दिया हुआ है और इस तरह से यहाँ पे p बैठाया हुआ है, c के जगह p है और हमें इसका मान मालूम करना है। और दोस्तों यहाँ पे कहा जा रहा है इसका मूल जो है समान है। दोस्तों आप जानते हैं जब मूल समान होते हैं तो समीकरण जो द्विघात समीकरण के विवेचक होते हैं, विविक्तिकर जिसको बोलते हैं विवेचक, अर्थात d से जो सूचित करते हैं वो वो दोस्तों जीरो के बराबर होता है, तभी जाकर मूल समान होते हैं। दोस्तों हम पहले क्या करते हैं, यहाँ पे समीकरण लिखते हैं। समीकरण कौन सा है दोस्तों, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस पाँच x plus p equal to zero, ये समीकरण है दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए ए का मान क्या है, ए इक्वल टू थ्री है, बी इक्वल टू माइनस पाँच है और सी इक्वल टू पी है। ये दोस्तों ये एबीसी का मान है द्विघात समीकरण में। अब आप जानते हैं कि जो विवेचक का मान होता है वो होता है b square minus four A C. तो b square minus four A C जो होता है विवेचक होता है। लिखेंगे दोस्तों चूंकि मूल समान है, मूल समान है ना, मूल जो है समान है, इसलिए b square minus four A C equal to zero. B square minus four A C जो होगा दोस्तों वो जीरो के बराबर होगा, क्योंकि ये मूल जो है इसका समान है। अब इस पे बैठाइए दोस्तों, b square minus four A C बराबर जीरो है तो बी का मान क्या है दोस्तों, माइनस पाँच, माइनस पाँच square minus four A, A के मान दीजिए दोस्तों थ्री और सी का मान दीजिए पी और बराबर क्या आ गया जीरो। या लिखिए या ये आ जाएगा दोस्तों पाँच गुने पाँच, देन दो बार गुना होगा तो पाँच पचे पच्चीस और माइनस गुने माइनस प्लस हो जाएगा, सीधा आ जाएगा पच्चीस और माइनस चार तिया बारह, तो क्या आ जाएगा बारह पी इक्वल टू जीरो। या लिखिए या क्या कीजिए दोस्तों, ये पच्चीस जो देख रहे हैं इधर है प्लस में, इधर जाने दीजिए माइनस में, माइनस बारह पी बराबर इस इधर जाएगा दोस्तों तो क्या जाएगा, ये जीरो का कोई वैल्यू नहीं, इधर जाएगा तो माइनस में आएगा पच्चीस ना। अब माइनस माइनस कर दीजिए, या लिखिए या बारह पी यानी ट्वेल्व पी इक्वल टू पच्चीस, इसलिए पी बराबर पच्चीस बट्टा बारह, और यही दोस्तों इसका आंसर है करेक्ट। और दोस्तों इस तरह से ये सवाल जो है बन चुका है और हमें जानकर खुशी होगा कि दोस्तों ये सवाल आपको अच्छी तरह से समझ में आया है। दोस्तों ये प्रश्न जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है इस बार की मैट्रिक परीक्षा के लिए और बहुत सिंपल भी है, आप लोग आसानी से इसे समझ सकते हैं, बना सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो के नीचे लाल वाला बटन दिखाई देता होगा, आप उसे दबाइए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ जुड़िए और मैट्रिक परीक्षा की बेहतर तरीका से तैयारी कीजिए।